क्योंकि कई बार पहले भी, अभी कुछ दिनों पहले की ही बात है, एक बहन जी ने फ़ोन किया और फ़ोन कर कर कहा कि आप योग के ऊपर बहुत बोलते हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया भक्ति को समझाने का प्रयास भी करें। फ़ोन पे उनसे चर्चा हुई और मैंने उन्हें कह दिया कि भाई भक्ति भी, भक्ति योग में कोई अंतर नहीं है, ठीक। अगर आप पानी को कहिए H two O, H two O और उसे कहिए वाटर या पानी, तो कितना अंतर है। एच टू ओ जो है वो थोड़ा साइंटिफिक नेम हो गया, एच टू ओ जो है वो थोड़ा सा साइंटिफिक नेम हो गया, टेक्निकल वर्ड हो गया। और जो पानी है, जो वाटर है, वो एक बोलचाल, बोलचाल की भाषा में जो हम बोलते हैं वाटर कहते हैं पानी को। तो एच टू ओ और वाटर में कितना फर्क है? बस उतना ही फर्क है योग और भक्ति में। योग एक वैज्ञानिक दृष्टि से दिया हुआ नाम है, ठीक, और भक्ति ऐसा नहीं कि भक्ति वैज्ञानिक दृष्टि से दिया हुआ नाम नहीं है, भक्ति भी है, परंतु भक्ति ज्यादा व्यवहारिक है, अर्थात भक्ति शब्द का प्रयोग व्यवहारिकता में अधिक है। इतना ही फर्क है योग और भक्ति का, कोई विशेष फर्क नहीं है। आज हम इस विषय को समझने का प्रयास करेंगे कि भक्ति क्या है और आत्म अनुसंधान, आत्मा पर अनुसंधान क्या है, भक्ति क्या है और आत्मा पर अनुसंधान क्या है। इन दो विषयों को ही हम चर्चा में लेंगे और इन दोनों विषयों के बीच में संबंध क्या है, इन दोनों विषयों के बीच में संबंध क्या है वह भी समझने का हम प्रयास करेंगे। तो आत्मा अनुसंधान, सेल्फ एनालिसिस या सेल्फ रिसर्च, एनालिसिस का मतलब हो जाएगा विश्लेषण, आत्मविश्लेषण, आत्म अवलोकन। लेकिन आत्मा अनुसंधान, स्वस्वरूप अनुसंधान, स्वस्वरूप बोधेन, शास्त्रों में जो श, श, शब्द प्रयोग हुआ है, तो विवेक चूड़ामणि में भी इस विषय को आगे के श्लोकों में लिया गया है। तो विवेक चूड़ामणि के अंदर हमने यह देखा कि ब्रह्म ज्ञान का अधिकारी कौन है, ब्रह्म ज्ञान का अधिकारी कौन है, ब्रह्म ज्ञान का साधन क्या है। तो ब्रह्म ज्ञान के साधन में साधन चतुष्टय की चर्चा आती है। कल हमने साधन चतुष्टय पर चर्चा पूरी सुनी है।
ठीक, जिसमें कि विवेक है, वैराग्य है साधन में, षट संपत्ति है, षट संपत्ति में शम, दम, उपरति, तितिक्षा, समाधान, मुमुक्षता, यह छह चीजें षट संपत्ति में आती हैं। और चौथा साधन है मुमुक्षता। मुमुक्षता अपने आप में साधन है। चौथा साधन मुमुक्षता है। षट संपत्ति में शम, दम, उपरति, तितिक्षा, समाधान और श्रद्धा, यह षट संपत्ति है। और मुमुक्षता जो है वो स्वयं ही चतुर्थ साधन है। तो साधन चतुष्टय के अंदर विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्षता, ये चार साधन बताए गए हैं ब्रह्म ज्ञान के लिए। ब्रह्म ज्ञान का मार्ग सबको मिल सकता है, लेकिन ब्रह्म ज्ञान सबको नहीं हो पाता। ब्रह्म ज्ञान का मार्ग सबको मिलता है, मिल सकता है, लेकिन उसका फल, वो उसका लक्ष्य सबको प्राप्त नहीं होता। ठीक है, तो ब्रह्म ज्ञान का मार्ग ही मिलता है। उस मार्ग पर जो विवेक से, वैराग्य से, षट संपत्ति से, मतलब शम, दम, उपरति, तितिक्षा, श्रद्धा और समाधान, ये छह षट संपत्ति का प्रयोग करते हुए, विवेक वैराग्य का प्रयोग करते हुए और मुमुक्षता, जिनके अंदर मुमुक्षता है, ये साधन रूप में प्रयोग होते हैं। और साथ ही साथ जो तर्क वितर्क में कुशल हो, वैराग्यवान हो, विवेकवान हो, सत्य नित्यानित्य विवेक बोध जिसको हो, ऐसा व्यक्ति अधिकारी होता है, ब्रह्म ज्ञान का अधिकारी बनता है। तो ब्रह्म विद्या का अधिकारी कौन है, इस पर भी हमने चर्चा कर लिया। और ब्रह्म विद्या का साधन क्या है, इस पर भी हमने चर्चा कर लिया है। ठीक है जिज्ञासु, तो अब इसी श्रृंखला में बातें आगे बढ़ेंगी और हम चर्चा करेंगे कि आत्म अनुसंधान क्या है, आत्मा का अनुसंधान क्या है, आत्मा का अनुसंधान, और फिर भक्ति क्या है। तो स्वयं को जानने की प्रक्रिया, स्वयं को जानने की जो प्रक्रिया है वही तो आत्मा का अनुसंधान है। क्या आप शरीर हैं? उपनिषदों में आत्म अनुसंधान पर बहुत सारी बातें लिखी गई, आत्मा के अनुसंधान पर बहुत सारी बातें लिखी गई। क्या यह शरीर है? क्या हम शरीर हैं? क्या हम इंद्रियाँ हैं? क्या हम मन हैं? और क्या हम बुद्धि हैं? क्या हम चित्त हैं? क्या हम अहंकार हैं? क्या हम बुद्धि हैं? क्या हम तीन गुण हैं? क्या हम पंचभूत हैं? क्या हम तन्मात्राएँ हैं? हम क्या हैं? मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम शिवोहम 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 शिवोहम।
ठीक, मैं मन से परे, बुद्धि से परे, चित्त से परे, अहंकार से परे, अंतःकरण चतुष्टय, इनसे परे मैं कुछ और हूं। तो मैं कौन हूं? तुम हो कौन, कहां से आए, कहां है निज घर तेरा, यही कारण तू भरमत डोले, तन तज कहां बसेरा। तो तुम हो कौन, कहां से आए, कहां है निज घर तेरा, यही कारण तू भरमत डोले। तुम हो कौन और तुम कहां से आए हो, तुम्हारा घर कहां है, यही तो तुम्हें जानना है, यही तो आत्म अनुसंधान का विषय है। तो जो आत्म अनुसंधान करता है वही लक्ष्य को प्राप्त करता है। योग का लक्ष्य उसी को प्राप्त होता है, ब्रह्म विद्या भी उसी को प्राप्त होती है, क्योंकि अयम आत्मा ब्रह्म से आत्मा को ही ब्रह्म सिद्ध किया गया है। कोई अलग विषय नहीं है आत्मा और ब्रह्म। ठीक, तो यही चर्चा आदि गुरु शंकराचार्य भी अपने आगे के सूत्रों में करते हैं साधन चतुष्टय के अंतर्गत। तो साधन चतुष्टय में हमने देखा कि चार प्रकार के साधन बताए गए हैं, विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्षता। तो मुमुक्षता के बारे में क्या कहा गया? मुमुक्षता के बारे में क्या कहा गया? अहंकारादिदेहांतान बंधान ज्ञान कल्पितान स्वस्वरूपावबोधेन मोक्तुमिच्छा मुमुक्षता। अर्थात अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने अज्ञान कल्पित बंधन हैं उनको अज्ञा अहंकार से लेकर, मतलब बुद्धि, अहंकार, मन, चित्त, संस्कार, उनमें कई संस्कार, पंचभूत, तन्मात्राएं, ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, यह सब जीव का स्वरूप है। तो अहंकार से लेकर इस स्थूल देह पर्यंत जितने भी अज्ञान कल्पित बंधन, ये सब बंधन है। चित्त भी बंधन है, बुद्धि भी बंधन है, अहंकार भी बंधन है, मन भी बंधन है, पंचभूत भी बंधन है, तन्मात्राएं भी बंधन है, ज्ञानेंद्रियां भी बंधन है, कर्मेंद्रियां भी बंधन है, सब कुछ तो बंधन ही है। तो ये सारी चीजें बंधन युक्त हैं। तो इन सभी बंधन के लिए जो मुक्ति है अपने स्वरूप के ज्ञान द्वारा, अर्थात आत्मा के ज्ञान द्वारा, स्व स्वरूपावबोधेन। यहां पर स्वरूप शब्द का प्रयोग क्यों किया जा रहा है और स्वरूप के ज्ञान की चर्चा क्यों की जा रही है? स्वरूप शब्द का प्रयोग और स्वरूप के ज्ञान की चर्चा क्यों हो रही है? इसलिए हो रही है क्योंकि स्वरूप शब्द ज्यादा स्पष्ट है, आत्मा शब्द से स्वरूप ज्यादा स्पष्ट है। महर्षि पतंजलि भी तद्द्रष्टु स्वरूपे अवस्था नाम की चर्चा वो करते हैं। स्वरूप में स्वरूप की अवस्था।
की बात वो करते हैं। आदि गुरु शंकराचार्य भी यहां पर स्वस्वरूप बोधेन शब्द का प्रयोग करते हैं कि स्वयं से स्वयं के भीतर स्वस्वरूपावबोधेन मुक्तुमिच्छा मुमुक्षता। मुमुक्षता क्या है? अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने भी अज्ञान कल्पित बंधन हैं उनको अपने स्वरूप के ज्ञान द्वारा, उन सभी बंधनों को अपने स्वरूप के ज्ञान द्वारा काट देना, नष्ट कर देना, अर्थात आत्मज्ञान के द्वारा, अपने स्वरूप के ज्ञान द्वारा उन सभी बंधनों को काट देना ही, काट देने की जो इच्छा है, उन सभी बंधनों को अहंकार से लेकर अहंकारादि देहांतान बंधान ज्ञान कल्पितान, अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने भी अज्ञान कल्पित बंधन हैं उन सभी बंधनों को स्वरूप के ज्ञान से खंडित कर देना, काट देना, उन बंधनों को तोड़ देने की जो तीव्र इच्छा है, जो विविदिशा है, वही मुमुक्षता है, वही मुमुक्षता है, उसी को मुमुक्षता कहते हैं, जो कि दुर्लभ है। आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा कि दुर्लभम त्रय में वेद देवानुग्रह हेतुकम मनुष्यत्वम मुमुक्षत्वम महापुरुष संश्रय। कि दुर्लभ है तीन चीजें, मनुष्यता दुर्लभ है, उसके बाद मुमुक्षता दुर्लभ है और महापुरुष का आश्रय दुर्लभ है। तो ये दुर्लभ वस्तुएं बताई गई हैं। तो दुर्लभता में मुमुक्षता आती है, तो इसीलिए मुमुक्षता क्या चीज है? अहंकार से देह पर्यंत जितने भी अज्ञान कल्पित बंधन हैं उन सभी बंधनों को स्वरूप के ज्ञान से, स्वस्वरूपावबोधेन, आदि गुरु शंकराचार्य स्वरूप के ज्ञान से उनको खंडित कर देने की जो तीव्र इच्छा है वही मुमुक्षता है, वही मुमुक्षता है। अब मुमुक्षता मंद भी हो सकती है, किसी के अंदर मोक्ष प्राप्ति की बड़ी तीव्र इच्छा हो, किसी के अंदर थोड़ी सी इच्छा हो। तो अब उसके बारे में आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि कैसे फिर सफलता मिलेगी भाई अगर कम है मुमुक्षता तो क्या कहते हैं? तो वो कहते हैं कि मंद मध्य मंद मध्यम रूपापि वैराग्येन शमादिना प्रसादेन गुरु सेयम प्रवृद्धा सूयते फलम। वह जो मुमुक्षता है किसी के अंदर मंद होती है, किसी के अंदर मध्य होती है, मध्यम होती है। मंद मध्यम रूपापि वैराग्येन शमादिना प्रसादेन गुरु सेव श्रेयम प्रवृद्धा सूयते फलम। अर्थात किसी की मुमुक्षता मंद होती है, मध्यम होती है, लेकिन तीव्र नहीं होती। मोक्ष कामना तो है, मोक्ष प्राप्ति की इच्छा तो है, लेकिन उसमें तीव्रता नहीं है, उसमें बेचैनी नहीं है कि आदमी उसके बिना रह ही ना सके।
ठीक है, मोक्ष के बिना। तो जब ऐसी मुमुक्षता नहीं है, मंद मुमुक्षता है या मध्यम मुमुक्षता है, तो तो भी वैराग्य तथा शम आदि षट संपत्ति और गुरु की सेवा, गुरु कृपा से मिल जाने से, अगर मान लीजिए कि मुमुक्षता थोड़ी सी भी है, उसमें अगर वैराग्य का सहयोग मिल जाए, शम दम आदि षट संपत्ति का सहयोग मिल जाए और साथ में गुरु का अनुग्रह भी प्राप्त हो जाए, गुरु की सद्भावना, गुरु की कृपा भावना, कृपा दृष्टि भी अगर हो जाए, मतलब कि आपके मुमुक्षता से अगर गुरु के अंदर थोड़ी प्रसन्नता आ जाए, तो निश्चय ही वो कृपा दृष्टि डाल देंगे, उनकी प्रसन्नता अगर जुड़ गई तो। तो अगर ऐसा हो जाए तो निश्चय ही फिर क्या होने वाला है, आपको सफलता मिल जाएगी, ब्रह्म ज्ञान के मार्ग पर आपको सफलता मिल जाएगी, ऐसा कहा जाए। फिर आगे कहते हैं कि वैराग्यम च मुमुक्षुत्वम तीव्र यस्य तो विद्यते तस्मिन्ने वार्थवन्तः स्यु फलवन्तः शमादयः। जिस पुरुष में वैराग्य और मुमुक्षता तीव्र होती है उसी में शम आदि चरितार्थ और सफल होते हैं। लेकिन यह भी साथ में कह दिया गया, ठीक है, अगर मंद मुमुक्षता है और उसमें गुरु कृपा हो जाए आपके ऊपर, वैराग्य भी अगर साथ में समर्थन वैराग्य का मिल जाए तो आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर वैराग्य भी तीव्र हो, मुमुक्षता और वैराग्य दोनों का तीव्र होना दुर्लभ है, सबके अंदर नहीं होता। कई बार मुमुक्षता तो होती है लेकिन वैराग्य नहीं होता। लेकिन सबसे बड़ी चीज क्या है, देखिए आदि गुरु शंकराचार्य का जो विषय है यहां पर मुमुक्षता ही महत्वपूर्ण विषय है। मुमुक्षता का होना ही सर्वोपरि है, सर्वोपरि है, ये ध्यान रखिएगा। मुमुक्षता मतलब क्या है कि अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने भी अज्ञान युक्त बंधन हैं, उन सभी बंधनों को स्वरूप के ज्ञान से, स्वरूप के ज्ञान से खंडित करने की जो तीव्र इच्छा है, तोड़ो कारा तोड़ो, कारा कारा से बाहर निकलने की जो तीव्र इच्छा है, ठीक, बंधन से मुक्त होने की, सांसारिक यह जो इंद्रियों का बंधन है, अहंकार से देह पर्यंत। क्योंकि कई बार हम मोक्ष की बातें, छोटी सी जुबान आदमी बड़ी बड़ी बातें बहुत आसानी से कह जाता है, बड़ी बड़ी बातें बहुत आसानी से कह जाता है। तो मोक्ष शब्द का मुंह से प्रयोग कर लेना बड़ा आसान है कि ऐसा कर लो तुमको मोक्ष मिल जाएगा, वैसा कर लो तुमको मोक्ष मिल जाएगा। अरे भाई, पहले यह तो समझो मोक्ष किस चिड़िया का नाम है।
पहले तो यह तो समझो, क्यों, क्या मोक्ष करना, प्राप्त, मोक्ष प्राप्त करके भला करना ही क्या है? क्यों तुम्हें मोक्ष प्राप्त करने की आवश्यकता है? तो फलाने महात्मा जी ने कह लिया, कह दिया कि भाई ऐसा पूजा करवा लो मोक्ष हो जाएगा, काशी में चले जाओ मोक्ष हो जाएगा, तीर्थ यात्रा कर लो मोक्ष हो जाएगा। हाँ ठीक है, तो मोक्ष के कई उपाय बताए जा रहे हैं, लेकिन अब भगवान शिव कहते हैं इदम तीर्थमीदम तीर्थ भ्रमंती, इदम तीर्थमीदम तीर्थ भ्रमंती, ठीक ना, तामसा जना आत्मतीर्थम न जानन्ति कथम मोक्षम वरानने, आत्मतीर्थम न जानन्ति कथम मोक्षम वरानने। ठीक, तो जो आत्म तीर्थ को नहीं जानते, जो स्वयं को ही नहीं जानते, वो जो आत्मा को नहीं जाना वो परमात्मा को क्या जानकर करेगा और क्या दावा करेगा, क्या दावा करेगा? ठीक है, तो इसीलिए होता क्या है कि आदमी बहुत जल्दी कुएं का मेंढक बनने के लिए तैयार हो जाता है और फिर सारी भाषा कोई अनुसंधान करना नहीं उसको, और किसी आसमानी ताकत को मानना है कि ये लोक है, वो लोक है, वो लोक है, वो लोक है, ऐसा लोक है, वैसा लोक है। प्रैक्टिकल वे में आपके पास कुछ है ही नहीं। अगर आपके सामने कोई चीज है जिसको आपको जानना चाहिए तो सर्वप्रथम वो आपकी आत्मा है। ठीक है, वो आपकी आत्मा है। तो ये हमें सर्वप्रथम जानने का विषय है। तो ये ना जानकर अगर आदमी कुछ और जानने का, इसीलिए यहां पर कहा जा रहा है कि मोक्ष क्या है? स्वरूप के ज्ञान से, अहंकार से देह पर्यंत सारे बंधनों को काटने की तीव्र इच्छा, यह मोक्ष मुमुक्षता कही जाती है। और बंधनों का कट जाना ही मोक्ष है। बंधनों का कट जाना ही मोक्ष है। और जब तक आप, अब कुछ लोग बोलेंगे कि नहीं भाई, जीव तो कभी ब्रह्मलीन हो ही नहीं सकता, जीव तो जीव ही रहेगा, हमेशा जीव रहेगा, जीव तो जीव ही रहेगा, ठीक है, वो हमेशा ही जीव रहेगा। तो मतलब हमेशा इंद्रियों के बंधन में रहेगा, यह मानना पड़ेगा। हमेशा पंचभूतों के बंधन में रहना रहेगा, यह भी मानना पड़ेगा। अगर आप कहते हो कि जीव हमेशा जीव ही रहेगा, तो इसका मतलब वो हमेशा पंचभूतों के बंधन में रहेगा, हमेशा इंद्रियों के बंधन में रहेगा। और अगर आप ये कहते हो कि नहीं, जीव की अलग सत्ता है, तो कहीं ना कहीं वो ईश्वरीय सत्ता को सीमित कर रहा है, क्योंकि दो सत्ताएं अगर होंगी, अगर दो सत्ताएं होंगी तो कहीं ना कहीं वो एक दूसरे को सीमित करना शुरू कर देंगे। अगर, अगर मान लीजिए पृथ्वी पर कितने राज्य हैं, उनके अलग-अलग राजा, प्रधानमंत्री, प्रेसिडेंट हैं, उनकी अलग-अलग सरकारें हैं, तो सब एक दूसरे को लिमिट कर रहे हैं, सबकी अपनी अपनी सीमा निश्चित है।
तो जब आप बात करते हो कि नहीं दो सत्ता है, तीन सत्ता है, तो इसका मतलब ये तीनों सत्ताएं किसी ना किसी पॉइंट पर, किसी ना किसी पॉइंट पर बंधन में आ जाएंगी, एक दूसरे को सीमित कर देंगे, लिमिटेड कर देंगे एक दूसरे को, कहीं ना कहीं ये आ जाएगा ये चीज, ठीक है। तो ये हमें फिर विचार करना पड़ेगा कि भाई जीव की सत्ता है कि नहीं है। तो जीव की सत्ता बंधन युक्त है, जीव बंधन युक्त है, जीव का अस्तित्व भी बंधन में है, इंद्रियों के बंधन में, पंचभूतों के बंधन में, अंतःकरण के बंधन में जीव का अस्तित्व है। यही बात समझ में आती है। बाकी अगर कोई बात, क्योंकि देखिए मैं जो यहां बात बोलता हूं किसी का पक्षधर नहीं हूं, कौन किस मत से जुड़ा हुआ है, कौन गौड़िया मठ से जुड़ा हुआ है, कौन जो है आर्य समाज से जुड़ा हुआ है, ठीक है भैया, अगर आपने बिना रिसर्च किए, without any research, personal research, किसी की किताब पढ़कर ही नहीं मात्र मान लेना, आपका व्यक्तिगत बिना रिसर्च के अनुसंधान किए उस तर्क पर गए, आप जब मानते हैं कि जीव की सत्ता है तो कैसे जीव की सत्ता है, और यह विचारधारा विकसित कब हुई है, तो यह भी आपको थोड़ा सा गौर करना पड़ेगा कि यह विचारधारा कब विकसित हुई है। तो जीव का जो अस्तित्व है वह बंधन युक्त है, बंधन में होने के कारण ही जीव जीव है, बंधन में होने के कारण ही जीव जीव है, ठीक। तो विचार कर ले, अच्छे से समझ ले इस विषय को। तो स्वरूप की उपलब्धि, स्वरूप की उपलब्धि मतलब स्वरूप का ज्ञान होना। स्वरूप का ज्ञान होने का तात्पर्य आत्मा का ज्ञान होना, आत्मज्ञान होना, और स्वरूप ज्ञान के द्वारा जो इस बंधन को काट सकता है, जो इस बंधन को नष्ट कर सकता है, वो मोक्ष की प्राप्ति करता है। इसीलिए कहा गया इदम तीर्थमिदम तीर्थ भ्रमंती तामसा जना आत्म तीर्थम न जानंती कथम मोक्षम वराणे। बहुत सारे तीर्थों की यात्रा करने वाले वो तामसी लोग जो आत्म तीर्थ को नहीं जानते हैं, मोक्ष उनके लिए नहीं होता, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती है। तो आत्मतीर्थ सर्वोपरि हो जाता है। और आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर यही समझा रहे हैं, आत्मतीर्थ वैराग्यम च मुमुक्षुत्वम तीव्रम यस्य तो विद्यते तस्मिन्ने वार्थवन्तः शिवफलवन्तः समादयः। जिस पुरुष में वैराग्य और मुमुक्षुत्व तीव्र होते हैं उसमें शम आदि चरितार्थ होते हैं। तो मुमुक्षुता सर्वोपरि है, मुमुक्षुता सर्वोपरि है। कहोगे वैरागी बन जाओ, आप कहोगे कि शम दम का पालन करो, ब्रह्मचर्य का पालन करो, हाँ।
जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आपका Divya Srijan Spiritual में। और अभी पिछले काफ़ी समय से थोड़ा सी एक गैपिंग हो गई थी, एक जो है गैपिंग हो गई थी क्योंकि इंटरनेट की समस्या थी और इंटरनेट की समस्या के कारण ये थोड़ा सा गैप आपको बफरिंग दिखाई दिया। चलिए हम अपने विषय पर फिर से आते हैं और चर्चा को, क्योंकि महत्वपूर्ण विषय है आज का, महत्वपूर्ण विषय है इसीलिए, नहीं तो गैपिंग थोड़ी लंबी हो गई तो मेरा मन बीच में किया कि चलो अब कल करेंगे इस चर्चा को पूरा, लेकिन विषय महत्वपूर्ण है इसीलिए साथ में ही इसको पूरा कवर करना जरूरी लगा मुझे। और इसी उद्देश्य से फिर से थोड़ी सी बाधा, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम बीच में आई जिससे कि बाधा आ गई थी। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं और विषय को पूरा करते हैं। तो हम चर्चा कर रहे थे आत्म अनुसंधान के ऊपर, आत्मा का अनुसंधान और भक्ति क्या है, इन दो विषयों पर। तो आदि गुरु शंकराचार्य की जो विवेक चूड़ामणि है उस पर यह आधारित चर्चा है और उस पर यह आधारित चर्चा आगे बढ़ रही है। तो विवेक चूड़ामणि आत्मानुसंधान स्वरूप की उपलब्धि, इसकी चर्चा यहां पर की जा रही है। और आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि मंद मुमुक्षता अगर हो और वैराग्य का समर्थन मिल जाए, शम आदि संपत्ति और गुरु कृपा हो जाए तो भी फल की प्राप्ति हो सकती है। नहीं तो तीव्र और वैराग्य, मुमुक्षता और वैराग्य दोनों अगर तीव्र हो तो उसमें बहुत आसानी से शम दम आदि चरितार्थ हो जाते हैं। फिर वो कहते हैं एतो एतयोर मंदता यत्र विरक्त्व मुमुक्षयो मरौ सलीलवतत्र शमादेर्भा समात्रता। जहां इन वैराग्य और मुमुक्षत्व की मंदता है वहां पर शम आदि का भी मरुस्थल में जल प्रतीति के समान आभास मात्र ही समझना चाहिए। तो अब यहां पर देखिए कुछ बहुत ही गहरी बात कही जा रही है कि मुमुक्षता सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। जिस व्यक्ति के अंदर मुमुक्षता तीव्र नहीं है तो उसके अंदर वैराग्य भी तीव्र नहीं आ पाएगा। उसके अंदर शम दम आदि जो शम जो षट संपत्ति है, शम दम उपरति तितिक्षा श्रद्धा और समाधान, यह षट संपत्ति कहलाती हैं। तो इन षट संपत्तियों का चरितार्थ होना आसान नहीं हो पाएगा। वो किस प्रकार से होंगे? जैसे मरुस्थल में थोड़ा बहुत जल दिखाई देता है, जैसे मरुस्थल में थोड़ा बहुत जल दिखाई देता है, वैसे ही उस व्यक्ति के अंदर वैराग्य दिखाई देगा, थोड़े बहुत जल के समान। वैसे ही उस व्यक्ति के अंदर शम दम आदि चरितार्थ हो पाएंगे, क्योंकि शम दम ब्रह्मचर्य वैराग्य यह सब जबरदस्ती से स्थापित नहीं होते।
इनका आचरण जबरदस्ती से नहीं किया जा सकता। जिस व्यक्ति के अंदर, जिस मुमुक्षु के अंदर, जिस जिज्ञासु के अंदर अपने जीवन को अहंकार मुक्त करने की, अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने भी बंधन हैं, देह युक्त कल्पित बंधन जितने भी हैं, उन सबको खंडित करने की तीव्र इच्छा जिसमें आ गई है वो मुमुक्षु है। और जिसको मुक्त होने की तीव्र इच्छा अगर नहीं आई है, अगर नहीं आई है, अगर वो सही से मुमुक्षु नहीं बन पाया है, तीव्र इच्छा मुमुक्षु मोक्ष प्राप्त करने की अगर उसके अंदर नहीं आ पाई है उस व्यक्ति के अंदर, तो वैराग्य भी हो सकता है कि एक समय पर वैराग्य का उबाल आ जाए, एक समय पर एकदम निष्कलंक ब्रह्मचारी बन जाए, वो एक समय के लिए, कुछ देर के लिए टिक नहीं पाएगा लंबे समय तक, क्योंकि अभी तक मोक्ष की तीव्र इच्छा उत्पन्न नहीं हुई है। मोक्ष की तीव्र इच्छा उत्पन्न नहीं हुई है। तो आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर अपना एक दावा दे रहे हैं कि भाई जिसको बंधन मुक्त होने की, अहंकार से लेकर देह पर्यंत जितने भी कल्पित विषयों का बंधन है, उन सभी बंधनों को खंडित कर कर मुक्त होने की जिसकी इच्छा नहीं है, वह वैराग्य का पालन, वैराग्य भी उसमें पन-, पनपेगा नहीं। शम, शम दम आदि षट संपत्ति भी उसमें कैसे दिखाई देंगी? जैसे मरुस्थल में पानी दिखाई देता है, मरुस्थल में जैसे पानी दिखाई देता है, मरुस्थल में जैसे जल दिखाई देता है, वैसे ही आपको शम दम आदि उस साधक के अंदर, उस जिज्ञासु के अंदर दिखाई देंगे। और जिसके अंदर मुमुक्षुता तीव्र हो गई, वैराग्य भी तीव्र पकड़ेगा, क्योंकि जिसने यह ठान लिया कि भाई बहुत हो गया, ये संसार का सुख दुख बहुत हो गया, या इंद्रियों का लुभावनी दृश्य, मायावी दृश्य, इन इंद्रियों के माध्यम से जो माया दिखाई देती है, इन इंद्रियों के माध्यम का जो मायावी दृश्य है वह भी बहुत हो गया। बहुत सुख भोगा, बहुत दुख भोगा, बहुत व्यंजन खाए, बहुत नहीं खाए, बहुत कुछ जीवन में चल रहा है, बहुत धन कमा लिया, फिर भी सुखी तो नहीं हो पाए। और जिसने ये जान लिया, जिसने इस इंद्रियों के रहस्य को समझ लिया कि ये किस प्रकार से भ्रमित करती हैं, किस प्रकार से दुखी करती हैं, तो इनसे, इनके बंधन से मुक्त होना ही उचित है। जिसके मन में जबरदस्ती नहीं, जबरदस्ती तुम मोक्ष के मार्ग पर चलो, जबरदस्ती तुम वैरागी बनो, जबरदस्ती तुम ब्रह्मचर्य का पालन करो। गुरुजी लगे हुए हैं चेलों को जबरदस्ती करवाने में, ठीक है, डंडा मार मार के। तो जबरदस्ती वाली बात नहीं है, मुमुक्षता जबरदस्ती नहीं आ सकती है।
इसलिए मुमुक्षता दुर्लभ है, मुमुक्षता महत्वपूर्ण है। अगर आप उच्च कोटि के मुमुक्षु हो जाओगे तो आपके अंदर वैराग्य भी आएगा। आपके अंदर, आपके लिए शम, दम, उपरति, तितिक्षा, श्रद्धा और समाधान, इनका पालन करना भी आपके लिए सरल हो जाएगा अगर मुमुक्षुता आपके अंदर आ गई तो। तीव्र मुमुक्षुता आपके लिए तो, इसीलिए मुमुक्षुता सबसे बड़ा साधन बनती है। इसलिए मंद मुमुक्षुता से काम नहीं चलेगी। जिसके अंदर मुमुक्षुता मंद होती है ना, तो उसके अंदर वैराग्य कैसे दिखाई देगा? जैसे समंदर में, जैसे कि मरुस्थल में थोड़ा थोड़ा पानी कहीं कहीं दिख जाएगा भ्रम के रूप में, हम्म, मृग मरीचिका जिसको कहते हैं। मरुस्थल में क्या होता है, रेत के ऊपर ना जब धूप, जब सूर्य की किरणें गिरती हैं तो वो चमकती हैं, और उनकी चमक से ऐसा लगेगा जैसे कि पानी है वहां पर, दूर से देखोगे पानी नजर आएगा, लेकिन पानी होता नहीं है। यही तो मृग मरीचिका है। वो भागेगा पानी के लिए, लेकिन पानी वहां पहुंचेगा, पानी मिलेगा नहीं, पानी मिलेगा नहीं। यही, यही तो है। आदमी बाहर से वैरागी दिखना शुरू कर देता है, आदमी बाहर से वैरागी दिखता है, दाढ़ी बाल बढ़ा लिया गया है, कपड़े रंगवा लिए गए, आदमी बाहर से वैरागी दिखता है, लेकिन अंतर में कितना वैरागी है। जबरदस्ती ब्रह्मचर्य का पालन करवाया जा रहा है कि अरे कर भाई, ब्रह्मचर्य का पालन कर, स्वस्थ होने के लिए कर। नहीं, जब तुम्हारे अंदर मुमुक्षता आ जाएगी, मुमुक्षा अर्थात मोक्ष प्राप्ति की कामना। मोक्ष का अर्थ क्या है? अहंकार से देह पर्यंत जितने भी कल्पित विषयों का बंधन है, उन सभी बंधनों से, बंधनों को काटने की जो इच्छा है, खंडित करने की जो इच्छा है, वही मुमुक्षता है। और खंडित हो जाना ही मोक्ष है, खंडित हो जाना ही मोक्ष है। ठीक है, तो यही हमें समझना है। तो इसलिए मुमुक्षता को बहुत महत्व, महत्व दिया गया है यहाँ पर। तो चलिए, तो वैराग्य तभी आएगा, शमदम तभी काम करेंगे, नहीं तो जबरदस्ती के काम नहीं करने वाले। तो इतना पहले अच्छे से समझ लेना चाहिए। अब आगे कहते हैं, आगे कहते हैं कि मोक्ष कारण सामग्र्याम भक्तिरेव गरीयसी स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्यभिधीयते स्वात्म तत्वानुसंधानम भक्तिरित्य परे जगुः। मुक्ति के कारण रूप सामग्री में मोक्ष कारण सामग्-, सामग्रयाम, मोक्ष कारण सामग्रयाम अर्थात मोक्ष प्राप्ति के कारण रूप जो सामग्री में भक्ति रेव गरीयसी, भक्ति ही सबसे बढ़कर है। अगर आपको मोक्ष प्राप्त करना है तो सबसे बड़ी सहायता कौन करेगी? भक्ति करेगी।
भक्ति से ही मोक्ष होगा, भक्ति से ही मोक्ष होगा। लेकिन अब भक्ति क्या चीज है? हाँ, भक्ति से ही मोक्ष हो जाएगा जी, हम भक्ति करेंगे, अब हम बैठ गए कुछ करने के लिए। कोई व्रत कर रहा है, कोई उपवास कर रहा है, कोई नाम ले रहा है, कोई कुछ कर रहा है, बहुत कुछ लोग किए जा रहे हैं भक्ति के नाम पर। तो भक्ति करे सब लोग संतो, मनमुख थाई ना पाई, भक्ति करे पर विधि ना जाने दूजे रे मन लाई। भक्ति करे पर विधि ना जाने दूजे रे मन लाई। सही से पता ही नहीं तो फिर करोगे क्या? भक्ति के नाम पे पता नहीं क्या क्या कर जाओगे, लेकिन भक्ति नहीं कर पाओगे। भक्ति के नाम पर बहुत कुछ कर जाओगे लेकिन भक्ति नहीं कर पाओगे, ये समस्या है। इसलिए आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर समझा रहे हैं, क्या समझा रहे हैं कि मोक्ष कारण सामग्रियाम भक्तिरेव गरीयसी, मुक्ति के कारण रूप सामग्री में भक्ति ही सबसे बढ़कर है। और अपने वास्तविक स्वरूप का अनुसंधान करना, स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्यभिधीयते। स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्यभिधीयते, स्वात्म तत्वानुसंधानम भक्तिरित्य परे जगु। कि अर्थात स्वरूप के ऊपर अनुसंधान करना, स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्यभिधीयते, कि अपने वास्तविक स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति कहलाता है। कोई कोई स्वात्म स्वात्म तत्वानुसंधानम, स्वात्म तत्व का अर्थात आत्म तत्व का अनुसंधान करना ही भक्ति है। तो पहले तो ये जान लो कि भक्ति क्या है। आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर बत्तीसवां श्लोक, बत्तीसवें मंत्र में यहां पर विवेक चूड़ामणि के अंतर्गत यहां पर वो भक्ति तत्व की चर्चा करते हुए कह रहे हैं कि भक्ति क्या है। मोक्ष के प्राप्ति में जो सबसे बड़ी जो सामग्री है, मोक्ष प्राप्ति में जो सबसे बड़ी जो सामग्री है वो स्वयं भक्ति है। जो सर्वश्रेष्ठ है वो भक्ति है। लेकिन भक्ति क्या है? स्वस्वरूपानु अनुसंधानम, कि अपने स्वरूप पर आत्मा का आत्मा का अनुसंधान करना ही भक्ति है। कुछ लोग उसे स्वात्म तत्वानु अनुसंधानम कहते हैं कि स्व आत्म तत्व का अनुसंधान करना ही भक्ति है। तो भक्ति क्या कह रहे हैं आदि गुरु शंकराचार्य यहां पर? भक्ति कह रहे हैं कि स्व स्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्य भेदीयते, स्वात्म तत्वानुसंधानम भक्तिरित्य परे जगुः। स्वात्म तत्व का अनुसंधान ही भक्ति है, वास्तविक स्वरूप का अनुसंधान ही भक्ति है और स्वात्म तत्व का अनुसंधान ही भक्ति है। ठीक है, स्वात्म तत्व का अनुसंधान ही भक्ति है, स्वरूप का अनुसंधान ही भक्ति है। तो भक्ति और योग में कोई अंतर नहीं है, भक्ति और योग में कोई अंतर नहीं है। मैंने पहले ही कहा कि आप एच टू ओ बोलो और वाटर बोलो, एक ही बात है।
एक ही बात है, ठीक। तो H2O बोलो या वाटर बोलो, एक ही बात है। तो इसलिए H2O योग और भक्ति कुछ ऐसा ही संयोग है। योग थोड़ा सा ज्यादा साइंटिफिक टर्म हो जाता है, भक्ति व्यवहारिकता में ज्यादा प्रयोग किया जाता है, भाई भक्ति करो भक्ति करो, सबको भक्ति करनी चाहिए। लेकिन भक्ति और एक योग एक ही विषय है। स्वरूप का अनुसंधान ही योग है, स्वरूप का अनुसंधान ही भक्ति है। स्वरूप का अनुसंधान ही योग है और स्वरूप का अनुसंधान ही भक्ति है। ठीक, इस प्रकार से समझना चाहिए। और यही आदि गुरु शंकराचार्य यहाँ समझाने में लगे हुए हैं कि भाई भक्ति क्या चीज है। तो वो कह रहे हैं कि वास्तविक स्वरूप का अनुसंधान स्वस्वरूपानुसंधानम भक्तिरित्य भीदयते, स्वात्म तत्वानुसंधानम भक्तिरित्य परे जगु। स्वात्म तत्व का अनुसंधान करना ही भक्ति है, स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति है, क्योंकि अद्वैत का मुख्य लक्ष्य आत्मा है, आत्मा है। योग का मुख्य लक्ष्य स्वरूप है। अब आप कहोगे कि जी नहीं, भक्ति का लक्ष्य तो वो भगवान जी हैं, वैकुंठ में जो वास करते हैं, वैकुंठ में जो वास करते हैं वो भगवान ही भक्ति का लक्ष्य हैं। तो भगवान तो भगों से संपन्न है, गुणों से संपन्न ही है वो, और भगों से संपन्न है। ठीक, ये हमें मानना पड़ेगा। तो गुणों से संपन्न कुछ नहीं होता, गुणों का बंधन होता है, ये ध्यान रखिएगा। ये संपूर्ण आप बंधन में है, गुणों के बंधन में, आपका जीवन गुणों के बंधन में है, आपका जीवन भी गुणों के बंधन में ही है। ठीक, तो गुणों का बंधन मौजूद है यहां पर, लेकिन जो आत्मा है, जो ब्रह्म तत्व है, वह बंधन से परे है, वह गुणातीत है, वह भावातीत है, इसलिए उसे भावातीत और गुणातीत कहा गया। इंद्रियों से परे है वो, इंद्रियों की सीमा है, इंद्रियां सत्य नहीं देखती, इंद्रियां वही देखती हैं जो इंद्रियों के देखने की क्षमता है, इंद्रियां उससे आगे नहीं देख पाती है। इसीलिए संसार कैसा दिखाई देता है, जैसी हमारी इंद्रियां हैं वैसा ही हमें संसार दिखाई देता है। इंद्रियां चश्मा की तरह है, काला चश्मा पहनोगे काली चीजें नजर आएंगी, काला काला सब पर शेड में नजर आएगा सब कुछ। लाल चश्मा पहनोगे चीजें लाल नजर आनी शुरू हो जाएंगी। बल्ब के ऊपर आप लाल प्लास्टिक लगा दो, लोग लगा देते हैं, वो लाल रोशनी फेंकने लग जाती है। हरा लगा दो तो हरी रोशनी फेंकेगी, नीला लगा दो नीली रोशनी, पीला लगा दो पीली रोशनी।
तो ये इंद्रियों की गति है, इसलिए इंद्रियाँ जो देखती हैं वह सत्य नहीं है, सीमित है, मिथ्या है, बिल्कुल सही नहीं है। जैसे रज्जु में सर्प की भ्रांति हो जाती है या भ्रम हो जाता है, वैसे ही ये संसार है। इंद्रियों के माध्यम से दिखने वाला संसार वह वैसा ही है, ठीक? क्योंकि इंद्रियों की क्षमता पर निर्भर है, जो भी दिखाई देगा वह इंद्रियों की क्षमता पर निर्भर है। ये यहां पर विषय आ जाता है कि इंद्रियों की क्षमता पर निर्भर है सब कुछ। तो इसीलिए स्वरूप, इंद्रियों से दिखने वाला विषय स्वरूप नहीं है, आत्मा नहीं है। आत्मा इंद्रियों से परे है, इंद्रियातीत है। इसीलिए आत्मा अनुसंधान करो, आत्मा ही तुम्हारा लक्ष्य है। अद्वैत में आत्मा ही लक्ष्य है। कोई भगवान, कोई आसमानी ताकत जो ऊपर से बैठा है हमारे ऊपर कृपा बरसा देगा, हमारे साथ चमत्कार कर देगा, हमारे साथ ऐसी कोई किसी भी ऐसी शक्ति को, किसी भी ऐसी शक्ति को अद्वैत या पतंजलि का योग सूत्र इस प्रकार से जिसको हम मान कर चलते हैं, मान कर, मान कर चलते हैं, तो बिना जाने क्यों मानते हो? ठीक, तो बिना जाने मानते ही क्यों हो? तो ऐसी किसी भी शक्ति को नहीं माना जाता है। अद्वैत विचारधारा ऐसी किसी भी शक्ति को नहीं मानती है। इसी कारण से वो क्या कहती है कि आत्मा की प्राप्ति करना, आत्मा का अनुसंधान करना, स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति है। भक्ति क्या है? आज का यह प्रश्न है, भक्ति क्या है? तो उत्तर मिल गया, आत्मा का अनुसंधान करना ही भक्ति है, स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति है। तो सनातन धर्म की विशेषता है यह, उपनिषद विचारधारा की विशेषता है कि आत्मा महत्वपूर्ण है। आप इस फर्क को समझिए कि विदेशी विचारधाराओं में जिनको आप धर्म कहते हैं, आप कहते हो बहुत सारे धर्म है, बहुत सारे धर्म नहीं हुआ करते, इसीलिए बार बार रिपीट करके बताना पड़ता है कि धर्म के आधार पर अगर धर्म की हम निरुक्त में चले जाएं, एपिस्टेमोलॉजी में अगर हम चले जाएं, धर्म शब्द के एपिस्टेमोलॉजी में हम चले जाएं, तो धर्म शब्द जो है वह रिलीजन नहीं है, इसलिए एक ही धर्म है ऐसा कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि एक ही धर्म है। वहां पर किसी आसमानी ताकत का महत्व है और यहां आपको उपदेश दिया जा रहा है अपनी आत्मा का अनुसंधान करो, नो दाई सेल्फ।
ठीक है, अपनी आत्मा का अनुसंधान करो, यह उपदेश यहां दिया जा रहा है। स्वरूप का अनुसंधान करो, आत्मा का अनुसंधान करना ही भक्ति है, स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति है। आदि गुरु शंकराचार्य विवेक चूड़ामणि के अंतर्गत किस श्लोक में, तो बत्तीसवें श्लोक में, 32 नंबर, बत्तीसवें श्लोक में भक्ति की यह परिभाषा दे रहे हैं कि आत्मा का अनुसंधान करना ही भक्ति है, स्वरूप का अनुसंधान करना ही भक्ति है, और यही सनातन धर्म की विशेषता है। यही सनातन धर्म विश्व के दूसरे मान्यताओं से जो किसी आसमानी ताकत को मानने में लगे हुए हैं, और ऐसी बात नहीं है, हिंदू समाज में भी बहुत सारे लोग किसी ना किसी आसमानी ताकत को मानते हैं, कुछ ऐसी ही सत्ता को मानने में जो लगे हुए हैं। आत्मा का अनुसंधान छोड़ दिया, आत्म तीर्थ को छोड़कर जो भटक रहे हैं और आत्मा का अनुसंधान छोड़कर जो भटक रहे हैं, भला वो कैसे उन, उनको सनातनी कैसे कहा जाए? तो इसीलिए आदि गुरु शंकराचार्य यहां पे कह देते हैं कि आत्मा का अनुसंधान करना ही भक्ति है। तो आप भक्ति कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, या भक्ति के नाम पे कुछ और कर रहे हो, ये बता दो। आत्मा का अनुसंधान चल रहा है कि नहीं चल रहा है? अगर आत्मा का अनुसंधान चल रहा है तो समझो कि भक्ति हो रही है, अन्यथा भक्ति के नाम पर लोग आजकल बहुत कुछ कर रहे हैं। लोग गांजा पीकर भी बोलेंगे हम भक्ति कर रहे हैं, ठीक है। तो भक्ति के नाम पर आजकल बहुत कुछ चल रहा है। आप विचार करें, यहां पर मैंने ये शास्त्र प्रमाण आपको दे दिया है। आत्म अनुसंधान करना ही भक्ति है, स्वरूप अनुसंधान करना ही भक्ति है। यह शंकर भाष्य के ऊपर है, शंकराचार्य की वाणी के ऊपर यह आदिगुरु शंकराचार्य ने जो विवेक चूड़ामणि में जो दिया है उस पर उन्होंने ये बात बताई है। तो आप समझे, विचार करें और आत्मान्वेषण करें कि क्या आपकी भक्ति हो रही है कि नहीं हो रही है, आप भक्ति कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आपका योग आगे बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। अगर आत्म अनुसंधान में लगे हैं तो आप भक्ति के मार्ग पर हैं, निश्चय ही हैं। और अगर आत्म अनुसंधान में अगर आप नहीं हैं तो आप भक्ति के मार्ग पर ना हैं, ऐसा समझें, ठीक। हाँ, बाकी देव पूजन का मार्ग, भावनात्मक मार्ग, वो अपनी जगह पर उसका अलग विषय है, लेकिन यहां पर भक्ति शब्द और भक्ति के लिए, और भक्ति और योग में ये दो शब्द क्या अलग अलग है? एक ही अर्थ है। भक्ति का मतलब जुड़ना, विभक्ति का मतलब अलग होना, योग का मतलब जुड़ना, वियोग का मतलब अलग होना। दोनों शब्दों का अर्थ अलग अलग नहीं है। इसीलिए मैंने प्रारंभ में ही कह दिया कि योग और भक्ति में इतना ही अंतर है जितना कि वाटर और एच टू ओ। अगर तुम एच टू ओ बोलो और फिर वाटर बोलो, बात तो एक ही है, एक टेक्निकल टर्म है और एक कॉमन टर्म है, एक जनरल टर्म है वाटर, और एक टेक्निकल टर्म है एच टू ओ, केमिस्ट्री का टर्म है एच टू ओ वाटर।
ठीक, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर वाटर बना देते हैं। तो एच टू ओ एक टेक्निक, इसीलिए योग एक टेक्निकल टर्म है और भक्ति एक व्यवहारिक, एक कॉमन टर्म है जो यू इस्तेमाल होता है। भक्ति और योग में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। तो चलिए, बहुत इतना ही अंतर है, शब्दों का ही, बोलने का, उच्चारण का ही अंतर है, बाकी एक ही प्रक्रिया है। तो पीछे भी मैंने इस विषय पर चर्चाएं की हैं, योग और भक्ति में क्या अंतर है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपके टिप्पणियों को भी देखते हैं, कमेंट्स को भी देखते हैं। समय काफ़ी हो गया है, बीच में व्यवधान के कारण भी समय बढ़ गया, कोई बात नहीं, चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। गीता ज्ञान और उपनिषद ज्ञान देने के लिए बहुत बहुत आभार गुरुजी। मेरा मन पुराणों की कथाओं से हट गया है, तत्व ज्ञान में रुचि बढ़ गई है। बहुत अच्छी बात है। जब पंच महाभूत में वायु आ जाता है तो प्राणों को 24 तत्वों में क्यों गिना जाता है? पंच महाभूत में वायु आ जाता है, वायु शब्द किसके लिए आप प्रयोग कर रहे हैं? और नहीं जी, पंच महाभूत भी 24 तत्वों के अंतर्गत हैं। 24 तत्वों में पंच महाभूत भी आ जाते हैं। बुद्धि, अहंकार, मन, चित्त, फिर पंच ज्ञानेंद्रियां, पंच कर्मेंद्रियां, पंचभूत और पंच तन्मात्राएं, इनको मिलाकर 24 तत्व होते हैं। पांचवा पच्चीसवां पुरुष है, ठीक। तो पंच महाभूत भी 24 तत्वों के में पांच तत्व ये भी आते हैं। मुमुक्षु श्री कृष्ण क्या जन्म से ही सेल्फ रियलाइज थे या उनको गुरु संदीपनी ने आत्मज्ञान का मार्ग दिखाया? वो जन्म से भी सेल्फ रियलाइज थे क्योंकि वो जन्म सिद्ध थे, इसी कारण से वो सिद्ध भी थे, लेकिन जो आत्मज्ञान की जो प्रक्रिया है गुरु के द्वारा, उससे भी वो जुड़े, उसको भी उन्होंने प्राप्त किया। चंदन जना जी, भारतीय हिंदू देर नबो जागरानेर अलय अलौकिक करार जनय आप कोटि कोटि धन्यवाद जी। धन्यवाद आपका। सत्यम एव जयते। श्रीमद् भगवद गीता का मुख्य उद्देश्य सार क्या है, जिससे मनुष्य उस मार्ग पर आगे बढ़ पाए, आत्मकल्याण जगत कल्याण हेतु सम। भगवद गीता का सार यही है कि आप आत्मज्ञान के मार्ग पर आगे बढ़ें, आप स्वयं को जाने, मूल तत्व को जाने, तत्वों को जाने, सनातन धर्म को जाने और निष्काम कर्मयोग करें और अपनी कर्तव्य पालना करते हुए, अपने कर्तव्यों की पालना करते हुए, ठीक है, आप अध्यात्म के मार्ग पर, आत्म अनुसंधान के मार्ग पर आगे बढ़िए। उषा श्रीवास्तव जी, मुमुक्षु जी, जीवन मुक्त व्यक्ति के माने के बाद उसका सूक्ष्म शरीर तो री टू बर्थ डेथ साइकिल से मुक्त हो जाता है, तो सूक्ष्म शरीर का क्या होता है? सूक्ष्म वो जीव अपनी इच्छा से शरीर धारण करता है, इसीलिए वो जीवन मुक्त है।
विक्रम सिंह जी गौरव की तरफ से कोटि कोटि प्रणाम। राजू पाल जी, ग्यावली शर्मा, संदीप बराक, अवनी प्रधान जी, कमलेश उपाध्याय, रमेश पेशवानी, रोमेश चोपड़ा, अर्जन चौहान, योगेंद्र पंडित, रामनिवास मीना, ज्योति दत्ता, बिमला शाह, Ratan Singh. Brief about Hita Nadi, short kindly brief about Hita Nadi. अभी तो चलिए, अभी इसके लिए समय नहीं है और कभी बाद में इस पर चर्चा होगी। तो सुनिधि पाठक, सविता नायक, गंभीर शाह, भीखू कुचाड़िया, कमल प्रजापति, तत्व ज्ञान के लिए एक सरल पुस्तक का नाम बता दे, बतला दे। तत्व ज्ञान के लिए पुस्तक से प्रेरणा मिलेगी, तत्व ज्ञान नहीं मिलेगा। पुस्तक से प्रेरणा मिलेगी, तत्व ज्ञान नहीं मिलेगा। तत्व ज्ञान तो DHYAN YOG से मिलेगा, ठीक है। DHYAN YOG से ही संभव है, अष्टांग योग से ही संभव। प्रेमानंद महापात्रा अभिनंदन है। सविता नायक, बद्रीलाल जी, शत शत नमन आपको गुरु जी ने। आपको पूछना चाहता हूं कि विभिन्न जातियों में भगवान भक्ति करते हैं और विभिन्न जातियों में भी भगवान ने जन्म लिया है, अलग-अलग जातियों में भक्ति करने से उनका लक्ष्य सही है। कोई किसी भी कुल में जन्म ले, अगर जाति का अर्थ यहाँ पर कुल है, जाति का अर्थ वैसे योनि है। योग सूत्र में, पतंजलि योग सूत्र में जाति का अर्थ योनि है। जिस योनि में जन्म होता है वही उसकी जाति होती है। लेकिन अगर आप यहाँ पर कुल का नाम ले रहे हैं भाई, तो जाति जो बना दी गई है तो उसका नाम ले रहे तो कोई किसी भी जाति में हो करेगा तो सफलता मिलेगी, उसे भक्ति करेगा। अनिल कुमार, पिंटू वासवा, अमृत शुक्ला, गीता देवी, मायावादी भाष्य सुनीले होई सर्वांश, कमलेश खैरनार जी, रजनेश बर्फानी जी, ओम ओम ओम, किसी को गले लगाना चाहिए, ओम परम प्रकाश, ठीक है जी। Vinod Kumar Sharma, Jitendra Sahu, Sanjay Kumar, Smita Sawant, the real fact, Niti Sinha ji, Sharmanand Pandit ji, Virendra Mishra, Virendra Mishra best friends, Harish Dangwal, Smita Sawant. आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, अब तो आवाज़ आ रही होगी, आवाज़ तो क्लियर है फिलहाल। अब बीच में गड़बड़ हो गया था, इंटरनेट कनेक्शन का डिस्कनेक्शन हो गया था। चलिए, जयप्रकाश यादव, महात्मा मैं ऐसा समझता हूं, जयप्रकाश यादव जी कुछ कहना चाहते हैं। समझता हूं कि परमात्मा का ज्ञान है तभी ध्यान व उसके आगे की क्रियाएं संभव है। क्या मेरी समझ उचित है? परमात्मा का ज्ञान का क्या तात्पर्य है ये बताइए। परमात्मा के ज्ञान का क्या तात्पर्य है? परमात्मा क्या तत्व है? पहले तो ये हमें, परमात्मा हम अपनी विचारधारा से मान लेंगे या फिर किसी की विचारधारा से मान लेंगे या शास्त्रों की विचारधारा से मानेंगे, ये बताइए। अभी आत्मा परमात्मा का विषय विवेक चूड़ामणि में आने वाला है। जयप्रकाश यादव जी, आत्मा परमात्मा का विषय विवेक चूड़ामणि में आने वाला है, यह बात स्पष्ट हो जाएगा। आपको जो भी ज्ञान हो रहा है वो परमात्मा की अभिव्यक्ति है, परमात्मा का ज्ञान नहीं है।
अगर आप ये कहते हो कि घट में यहां प्रकाश दिख गया और मुझे परमात्मा का ज्ञान हो गया, जी नहीं, अभिव्यक्ति है, मैनिफेस्टेशन है, विवर्त है। ठीक ठीक है। तो अगर आप ये सोचते हैं कि मुझे परमात्मा का ज्ञान है तभी मैं ध्यान हुआ, उसके आगे की क्रियाएं संभव है, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। ठीक, क्योंकि परमात्मा भावातीत है, इसको भावातीत कहा गया है। आपको जिस भी वस्तु का ज्ञान है वो वस्तु भावातीत नहीं है। अगर आपको यहां प्रकाश दिखाई दे रहा है तो वो प्रकाश भी भावातीत नहीं है। ठीक, तो आप कहते हो कि नहीं परमात्मा का ज्ञान ही पहले हो, बाकी ज्ञान बाद में होगा, भक्ति बाद में होगी, योग बाद में होगा। नहीं, तो ऐसा नहीं होता। आत्मानुसंधान का विषय है पूरी तरह से। विवेक चूड़ामणि का विषय, अद्वैत का विषय, पतंजलि योग सूत्र का विषय आत्म अनुसंधान का विषय है। आप जो कह रहे हैं ये महर्षि पतंजलि ने लिखना चाहिए था, शायद वो लिखना भूल गए गलती से कि पहले परमात्मा का ज्ञान करो तब बाकी चीजें बाद में होंगी। आप जो कह रहे हैं वो आदि गुरु शंकराचार्य को भी लिखना चाहिए था कि पहले परमात्मा का ज्ञान करो तब मुमुक्षुता आएगी, तब वैराग्य आएगा, तब शमदम होगा। ये आदि गुरु शंकराचार्य लिखना भूल गए। आप सही हो मतलब, और वो गलत है, ये प्रमाणित हो जाएगा फिर। तो ऐसा नहीं होता है। आत्मानुसंधान करो और जितनी भी अनुभूतियां आ रही हैं परमात्मा के संदर्भ में और जो ज्ञान के संदर्भ में जिसे आप ज्ञान कह रहे हो, वो सब की सब अभिव्यक्ति है, वो सब का सब मैनिफेस्टेशन है, वो सब का सब विवर्त है। परमात्मा अपने आप में भावातीत है, ठीक है, गुणातीत है। तो ये समझिए, वो तो लक्ष्य में आ जाएगा ना, परमात्मा का ज्ञान तो लक्ष्य बन जाएगा, लक्ष्य है वहां पर। मन गणंथ संस्थाओं की मन गणंथ बातों से मुक्त रहिए और शास्त्रों पर आकर टिकिए। लोगों ने अपनी बाजार खड़ा करने के लिए, अपना झंडा गाड़ने के लिए मन गणंथ विचारधाराओं को शुरू कर देते हैं, मन गणंथ विचारधाराओं को वो शुरू कर देते हैं, यहां समस्या हो जाती है। ठीक, इसीलिए यह आवश्यकता है कि गीता क्या कहती है उसका हम सही से एक एक श्लोक का अध्ययन करें, कोई कोई चुन चुन के अध्ययन ना करे। इसलिए विवेक चूड़ामणि पर पूरी चर्चा शुरू की जा चुकी है और हो रही है। चलिए, महा ठीक, गीता देवी कन्याकुमारी जी, गीता देव, जय आदि शंकराचार्य, जय माँ कामाख्या। सोमनाथ शिंदे जी बहुत अभिनंदन। संजय हलदर, हम कौन है, कहाँ से आए हैं, यही तो जानना लक्ष्य है। आत्म अनुसंधान का विषय है यह, आत्म अनुसंधान का विषय है।
हाँ, निराकार परमात्मा के भक्त कम क्यों हैं? कोई निराकार परमात्मा की भक्ति का उपदेश ही नहीं है तो कहाँ से होंगे? एसपी सैनी जी, जलाराम राय का जय श्री कृष्ण जी, ओके ओके हैकर आदि शंकराचार्य निराकार के भक्त थे? जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आत्म अनुसंधान का क्या मतलब? आत्म अनुसंधान का मतलब ही है ध्यान योग के द्वारा जो हम अपनी गहराई में उतरते हैं, ध्यान योग के द्वारा जो हम अपने गहराई में उतरते हैं, अपनी सूक्ष्मता को जानते हैं, यह आत्म अनुसंधान का विषय है, स्वरूप की प्राप्ति का विषय है। यही निधिध्यासन का विषय है। निधिध्यासन का उद्देश्य है आत्मा को जानना, आत्म अनुसंधान अपने शुद्ध स्वरूप को जानना। आदि गुरु शंकराचार्य जो कह रहे हैं मैं मन नहीं हूं, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, ना मैं मन हूं, ना मैं बुद्धि हूं, ना मैं चित्त हूं, ना मैं अहंकार हूं, ना मैं शरीर हूं, ना मैं इंद्रियां हूं। न च घ्राण नेत्रे न च श्रोत्र जिह्वे न च। तो इस प्रकार से भी कहा है कि मैं ना नासिका हूं, ना मैं श्रोत्र हूं, ना मैं जिह्वा हूं, ना मैं त्वचा हूं, मैं यह इंद्रियां नहीं हूं, तो मैं हूं कौन? यह जो है विषय कि मैं कौन हूं, इसको जानना ही आत्मानुसंधान है। क्या मैं अहंकार हूं? मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, मैं मन से परे, बुद्धि से परे, चित्त से परे, अहंकार से परे, मैं शुद्ध आत्मा हूं। इसको रटना नहीं, हाँ इसका चिंतन ठीक है, परंतु ध्यान योग के द्वारा इसका अनुसंधान करना, ध्यान योग के द्वारा अपनी चेतना के शुद्ध अवस्था में पहुंचना, जहां इंद्रियों की मलिनता नहीं है, यह आत्मानुसंधान का विषय है। कमलेश खैरनर जी, चलिए, अनुसंधान का अर्थ बताने की कृपा करें। संस्कृत अनुसंधान का जो अर्थ है आत्मा का अनुसंधान, अर्थात उस पर काम करना, एक तरह का उस पर संधान करना, ठीक। अनुशासन का क्या अर्थ होता है बताइए? अनुशासन का क्या अर्थ होता है? योग अनुशासन का विषय है, जो स्वयं के ऊपर स्वयं के द्वारा शासन किया जाए वह अनुशासन है। तो अनुसंधान का अर्थ भी है स्वयं का संधान है, आत्मा के ऊपर रिसर्च करना अनुसंधान का विषय है। नंदुरी पद्मा जी, आदि कुशवाहा जी, गुरुजी तंत्र और योग में क्या डिफरेंस है? तंत्र और योग में, तंत्र और योग में ये दोनों अलग अलग विषय हैं, पहली बात तो ये है। हाँ, एक दूसरे के पूरक हो सकते हैं। तंत्र मतलब टेक्निक, तंत्र का मतलब है टेक्निक का प्रयोग करना, ठीक। और योग, योग का मतलब है जो योग है चित्तवृत्ति निरोध करना, स्वरूप की उपलब्धि करना, वो योग का विषय है, ठीक। आगम और निगम क्या है बताया जा चुका है, पहले ही हम इस पर आगम निगम पर पहले ही चर्चा हम कर चुके हैं, ठीक। तो आगम निगम की व्याख्या पहले ही वीडियोस में हो चुकी है, आप उसको देख सकते हैं। Nanduri Padma ji, Balwant Singh Gohil ji, Shankar Prasad ji. When some cult labels the Supreme Guru Adi Shankaracharya as a Mayavadi, it pains a lot. How come who gave so things to realize the Atman Brahman be termed as a Mayavadi? Because they their ego satisfies by calling him Mayavadi. अगर कोई आदि गुरु शंकराचार्य को मायावादी कहता है तो अपने अहंकार की संतुष्टि के लिए कहता है, उसका अपना अहंकार कहीं ना कहीं संतुष्ट हो रहा होता है, इसलिए कहता है, ठीक है। तो ब्रह्मवादी, हम ब्रह्मवादी कह सकते हैं, अद्वैतवादी कह सकते हैं। सबसे अच्छा शब्द है अद्वैतवादी। आदि कुशवाहा, श्री विद्या, पंच विद्या, महाविद्या, ब्रह्म विद्या, आत्मविद्या, पराविद्या क्या है बताया जा चुका है, पहले चर्चा हो चुकी है। जो विषय चलता है उसी विषय पर आप कोशिश करें ज्यादातर प्रश्न रखें, क्योंकि आप कुछ ऐसा प्रश्न रखते हैं तो फिर उस विषय को बोलना, इसका मतलब दो घंटा और लगाओ, ये हो जाता है, ठीक है। दयानंद जी, चंद्रेश्वर पांडे जी, बहुत अभिनंदन आपका। हरिमोहन गुप्ता प्रणाम। ज्ञान कहता है सूर्य चलता है, विज्ञान कहता है स्थिर है, कृपया मार्गदर्शन करें। ज्ञान कहता है सूर्य चलता है, विज्ञान कहता है कि स्थिर है। कहां पर कहता है? कौन सा ज्ञान कहता है कि सूर्य चलता है और कौन सा विज्ञान कहता है कि स्थिर है, यह बता दीजिए। विज्ञान तो ऐसा बिल्कुल नहीं कहता कि सूर्य स्थिर है। तो ये प्रश्न ही बहुत गड़बड़ हो जा रहा है कि ज्ञान कहता है कि सूर्य चलता है, विज्ञान कहता है कि कि स्थिर है, कैसे बता दे कृपया, इसको स्पष्ट कर दें, ठीक है। सूर्य की भी अपनी उम्र है, अपनी आयु है, इसे विज्ञान भी मानता है और शास्त्र भी मानते हैं।
ठीक, इसे विज्ञान भी मानता है और शास्त्र भी मानते हैं कि सूर्य जो है वह स्थिर नहीं है। सूर्य की भी अपनी आयु है, वो भी अपनी अपना जीवन जी रहा है। यह विज्ञान का भी मानना है और शास्त्रों का भी मानना है। तो ऐसा कहीं पर भी नहीं है कि ज्ञान कहता है कि सूर्य चलता है और विज्ञान कहता है कि स्थिर है। पता नहीं कौन सा ज्ञान कहता है। बाइबल में लिखा हुआ है, बाइबल कुरान में माना गया है कि सूर्य चलता है। हमारे उपनिषदों में या हमारे ग्रंथों में या फिर ज्योतिष के अंदर भी ऐसी मान्यता नहीं है कि सूर्य चलता है। चलने का मतलब क्या? वो परिक्रमा करता, हाँ वह किसी दूसरे महासूर्य की परिक्रमा करता, वो एक अलग बात है। लेकिन जो सूर्य के अपने सौर मंडल में जो नौ ग्रह हैं वह सूर्य की परिक्रमा करते हैं, सूर्य उनकी परिक्रमा नहीं करता है। सूर्य इसीलिए देवता है, पंच देवों में सूर्य की पूजा होती है। पृथ्वी के ऊपर जो ऊर्जा है वो सूर्य के कारण है। <coughs> यह हमारे शास्त्र भी मानते हैं कि पृथ्वी की पर ऊर्जा का जो भी संचालन है वो सूर्य स्वयं करता है। उपनिषदों में चर्चा हो चुकी है। हरिमोहन गुप्ता जी, आप उपनिषदों के वीडियो पर जाइए, ईशादि नौ उपनिषद पर पूरी चर्चा हो चुकी है, आप उसको सुनिए, उसमें सूर्य के ऊपर चर्चा की गई है। संपूर्ण ऊर्जा का स्रोत सूर्य है, उपनिषदों के अनुसार भी और आज के वैज्ञानिक अनुसंधान के अनुसार भी। हाँ, दूसरे कुछ जो रिलीजन वाले जो ग्रंथ है, बाइबल कुरान जिनको आप बोलते हैं, उनकी विचारधारा इससे भिन्न है, वहां पर सूर्य चलता है। लेकिन हमारे शास्त्रों में, यहां तक कि ज्योतिष, वेदांग में ज्योतिष भी एक शास्त्र है, तो ज्योतिष के अनुसार सूर्य पृथ्वी की परिक्रमा नहीं करता, ग्रहों की परिक्रमा नहीं करता, ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। यही ज्योतिष के अंदर भी मान्यता है, ज्योतिष शास्त्र में भी मान्यता है। इसीलिए प्रश्न करने के लिए प्रश्न मत करिए। अगर आपके प्रश्नों में मुझे कहीं पर भी यह लगा कि प्रश्न करने के लिए प्रश्न किया जा रहा है तो क्षमा करिएगा भविष्य के लिए, ठीक है। पहले ही मैं वो कह देता हूं, बता देता हूं, ठीक है। ब्रजेश सिंह जी, क्या आप सदगुरु से डिस्कशन कर सकते हैं? कैसे, किस विषय पर करना है डिस्कशन, बताओ भाई। किस विषय पर सदगुरु से डिस्कशन किया जाए, टॉपिक क्या होगा और क्यों किया जाए, ठीक। तो ये चीज है, हो सकता है कि कई विचार, कई विषयों पर उनकी और मेरी विचारधारा एक हो जाए, एक जैसी हो जाए, तो फिर किस विषय पर आप डिस्कशन करेंगे, तो वो विषय स्पष्ट हो तब तो हम उस पर कुछ कह सकते हैं। तो चलिए, इसी के साथ मैं विचारों को यहाँ विराम दूंगा। अगर कल फिर आदि गुरु शंकराचार्य की इस अद्भुत ग्रंथ विवेक चूड़ामणि के अगले विषयों पर हम चर्चा लेकर आएंगे, आगे के विषयों पर चर्चा करेंगे। तो अभी फिलहाल आपसे अध्यात्म, अध्यात्म तो एक कॉमन विषय है, कॉमन टर्म है अध्यात्म, लेकिन एक विशालता के साथ उसमें उसको समझने का प्रयास करना वो एक विषय है कि उसमें भी कौन सा विषय, उसमें भी कौन सा विषय, अध्यात्म में बहुत सारे विषय हैं, जीव है, आत्मा है, ब्रह्म है, मन है। अध्यात्म के अंदर स्पिरिचुअलिटी भी है, साइकोलॉजी भी है, ठीक। हमारे भारतीय अध्यात्म में साइकोलॉजी भी है, स्पिरिचुअलिटी भी है, सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक। You will become popular, popular होने के लिए नहीं करना है, ठीक है, पॉपुलर होने के लिए नहीं करना है ब्रजेश सिंह जी। हाँ, कोई नि-, कोई निष्कर्ष निकालना है, किसी निष्कर्ष पे पहुंचना है तो अवश्य चर्चा करें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पॉपुलर तो, पॉपुलर तो बहुत लोग हो जाते हैं। पॉपुलर होना क्या है, एक मिस वर्ल्ड है वो भी पॉपुलर हो जाती है, लेकिन कोई किस क्षेत्र में पॉपुलर होना चाहता है या कोई किस क्षेत्र में लोग उसे जानते हैं, वो एक अलग-अलग उसका इंपॉर्टेंस होता है। और ऐसे लोग हैं, कई ऐसे लोग हैं, विभूतियां, अगर हम इतिहास पढ़ेंगे ब्रजेश सिंह जी, ऐसी कई विभूतियां हुई हैं, जीते जी उनको दुनिया नहीं जानती थी, उनके काम को भी दुनिया नहीं पूछती थी, लेकिन उनके मृत्यु के बाद उनके काम को दुनिया ने देखा, समझा और जानना चाहा। इसीलिए कर्म ही सर्वोपरि है, कर्म ही सर्वोपरि। हम अपना कर्म करते जाएंगे, किसी मोड़ पर कोई सदगुरु मिल गए, कोई महागुरु मिल गए, कोई मिल गए तो उनसे चर्चा हो जाएगी, ठीक है, किसी मोड़ पर। लेकिन हमारा अपना कर्म ही महत्वपूर्ण रखता है। कोई टेक्निक यूज को करना, कोई तिड़कमबाजी यूज करना कि ऐसे पॉपुलर हो जाते हैं, वैसे पॉपुलर हो जाते हैं, इसकी कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, क्योंकि पॉपुलर होने में बहुत बड़ा बंधन है, पॉपुलर होने में बहुत बड़ा बंधन है, ठीक है। तो मैं यहां पर जो दे रहा हूं, जो बातें बता रहा हूं, वो पॉपुलर होने के लिए नहीं बता रहा हूं, लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बता रहा हूं, ताकि सही विषय समझ में आ जाए। धर्म क्या है, अध्यात्म क्या है, साधना क्या है, आत्मा अनुसंधान क्या है, स्वरूप की उपलब्धि क्या है, जीव क्या है, ब्रह्म क्या है, माया क्या है, इन सब के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं लोगों को और सनातन धर्म मजबूत हो जाए। इस उद्देश्य से मैं यह चर्चा कर रहा हूं। और कोई उद्देश्य नहीं है कि लोग मुझे सदगुरु समझें, मुझे विश्व गुरु समझें, ऐसा कोई लक्ष्य नहीं है। जहां तक हो सका अध्यात्म के मार्ग पर मानवता की सहायता कर सकूं, लोगों को की सहायक बन सकूं, बस उतना ही है। और लोग चाहे कोई गुरु मानना है ना मानना है, मैं तो खुद कहता हूं कि मत मानो, ठीक है। तो ये चीज है। तो किसी मोड़ पर कोई सदगुरु मिल जाएंगे, कोई मिल जाएगा तो उनसे भी चर्चा कर लेंगे, उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन कोई पॉपुलर होने की कोई तीव्र इच्छा या पॉपुलर होने की कोई अति जिज्ञासा, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, कोई मिल जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, कर लेंगे, कोई करने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन स्पेशली पॉपुलर होने के लिए करेंगे ऐसा कोई तीव्र इच्छा नहीं, क्योंकि कोई इच्छा ही नहीं है। क्योंकि साधु होना, संत होना यह प्रदर्शन का विषय नहीं है, यह वेश का विषय नहीं है।
ठीक है, तो इसीलिए मैं तो बार बार यहां पर राजा जनक का नाम लेते लेते रहता हूं, उनकी पद्धति में मैं विश्वास करता हूं, राजा जनक की पद्धति में। तो इसीलिए वह साधु संत मैं बन जाऊं या फिर कुछ ऐसा हो जाए, तो गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, कई कई तरह की बातें उन्होंने साधु संतों के बारे में लिखी हैं, तो सकारात्मक भी लिखी हैं और नकारात्मक भी लिखी हैं, सब तरह से उन्होंने लिखा है। तो इस तरह से आ, कई बातें हैं। तो ऐसा कोई वह नहीं है कि लोग मुझे गुरु माने और सदगुरु माने और कुछ हो जाए, तो ऐसा कोई तीव्र इच्छा नहीं है। ठीक है, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं लोगों के, मैं कर पाऊं, बहुत अच्छी बात है। और बहुत सारे हमारे समाज में संस्थाएं और डेरा, डेरे के नाम पर, संस्थाओं के नाम पर जो चीजें चल रही हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो लोगों को भ्रमित कर रही हैं, जो सनातन धर्म से तोड़ रही हैं, भक्ति के नाम पर कुछ और कर रहे हैं लोग। इसीलिए आज यहां भक्ति का विषय स्पष्ट करना पड़ा। विवेक चूड़ामणि में भक्ति क्या है यह बताया गया है और उसे स्पष्ट करना पड़ा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कल चर्चा करते हैं, कल फिर आपसे मिलते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।